अमरनाथ में कुदरत का कहर देखने को मिला है। गुफा के पास बादल फटने से बाढ़ में कई लोगों की मौत हुई है। इस घटना में तेरह से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है, जबकि 40 लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं। घायलों को इलाज के लिए एयरलिफ्ट किया जा रहा है। एनडीआरएफ, आईटीबीपी और एसडीआरएफ की टीमें मौके पर हैं। राहत बचाव कार्य जारी है। बता दें कि मौसम विभाग ने कुछ दिन पहले ही अमरनाथ में मौसम खराब होने की आशंका जताई थी। वहीं इस घटना पर पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने दुख व्यक्त किया है। पीएम और शाह ने जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से बात की है। पहले भी कई बार बादल फटे हैं और कई लोगों की जान जा चुकी है। अमरनाथ में और भी कई खतरे हैं। इस यात्रा पर आतंकी हमले का भी साया रहता है। हम यूं कहें तो ये यात्रा कोई आसान नहीं होती है, बल्कि खतरों से भरी हुई होती है। फिर भी श्रद्धालु अपनी जान को जोखिम में डालकर भगवान के बाबा के दरबार जाते हैं। बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए पहाड़ों से होकर रास्ता जाता है और ये रास्ता बहुत दुर्गम है। ऐसे में रास्ते में ही कुछ अप्रिय घटने की आशंका बनी रहती है। फिलहाल रेस्क्यू कार्य जारी है और अभी 40 लोग लापता बताए जा रहे हैं। देखना होगा कि इसमें से कितने लोग घायल हैं और कितनी और लोगों की मौत हुई है। Bureau report, Jan Sandesh Times.